हलो स्टूजेंट्स वेलकम बैक अगैन और मा यूटूब चैनल मा इगनु सलूशन स्टूजेंट मेरा नाम चेतना है और आज के इस फीडियो में मैं आपके लिए अगले सब्जेक्ट का जो है यहाँ पर सॉल्व असाइमेंट लेकर आई हूँ जिसमें मैंने इस बार MMPF 014 का आपके लिए सब्जेक्ट लिया है और MMPF 014 Financial Management का यह सब्जेक्ट है इसी में हमने English Medium यहाँ पर लिया है अगर आपका स्टूइट यहाँ पर Hindi Medium होता है या कोई और सा सब्जेक्ट होता है इगनु का तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं ताकि नेक्स टाइम हम जब वीडियो लेकर आएं तो वो आपके सब्जेक्ट पर और Medium के अकॉर्डिंग हो सके यहाँ पर हम MMPF 14 का यहाँ पर solve assignment देखने वाले यानि कि solve answer मैं आपको वीडियो के end तक दिखाऊंगी आपके जित्ते भी यहाँ पर इगनु की तरफ से question पूछे जाते हैं assignment बनाने के लिए उनकी solve answer हम इसमें देखने वाले हैं और यह सभी questions और answers जो मैं आपको दिखाऊंगी यह सभी आपके लिए यहाँ पर best quality में provide हो रहे हैं आपको जो भी content यहाँ पर यूज किया हुआ है आपके लिए वह best content यहाँ पर मैंने आपके किस तरह से student अपने assignments के mark से score कर सकता है उसके according की पूरा prepare कर रहा है तो अगर आप इसको use करते हैं तो आप definitely अपने assignments में अच्छे marks से score करने वाले हैं तो यहाँ पर यह assignments आपके लिए helpful रहेंगे और साथी में student यहाँ पर हमारे पास soft copy भी available है अगर आप WhatsApp पर soft copy लेना चाहते हैं या फिर आप hand return का order देना चाहते हैं कि किसी भी subject पर तो वह भी आप दे सकते हैं hand return भी आपको same quality में दिया जाएगा और उसको भी अगर आप submit करते हैं तो उसके भी आप अच्छा marks score कर पाएंगे तो यह भी आप हमसे ले सकते हैं WhatsApp नंबर आपको description में दिया हुआ है वहांसे आप हमें contact करके अपना subject बरता के इसब चीजे आप ले सकते हैं तो यहां पर सबसे पहले हम MMPF 14 का solve assignment PDF देख लेते हैं किस तरह से prepare किया हुआ है आपके लिए वीडियो के end तक देखें यहां पर मैं आपको सारी answer दिखाऊंगी आप चाहिए तो साथ साथ में assignments बना भी सकते हैं तो सुन यहां पर इस तरह से PDF आपको दिया जाएगा MMPF 14 financial management subject name आपका लिखा हुआ है प्रेंट पेज है और सेंडले solve assignment 23-24 session का यह latest session मैंने लिया हुआ है 2023 में अगर आपने अभी जूनिया जुलाई में admission लिया है या आप January में admission लेने वाले तो आपके लिए यह assignment होगा नीचे आपको एक disclaimer भी दिया हुआ है इसे भी read कर सकते हैं जिसमें हमने जुह है अपने assignment से relative सारी information यहाँ पर आड़ करें आपको आपको थोड़ा सा भी स्क्रीन की वेज़े से blur दीख रहा हो यहाँ पर तो आप जुह है इसको download भी कर सकते हैं इसका भी मैं आपको link दे होती है वहाँ से जाके भी आप इसे download कर सकते हैं और question paper में यहाँ पर आपको लिखा हुआ है attempt all the question यानि कि आपको जितने भी question यहाँ पर दिये गए हैं वो सारी question आपको attempt करने हैं उसके बाद यहाँ पर आपकी last date भी बताई गई है January 2023 के जो session के लोग हैं उनको जो है 30 अपरेल में अपना assignment submit करना है और जो जुलाई के student है उन्हें 31 अप्टू पर दा इसके बाद questions आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका question number five आपके total five question इस assignment में दिये हुए है और यह five ही आपको जो है attempt करना है एक बार फिर से देख लेते हैं ठील आपको करने करने में झाल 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 सबके equal marks हैं यहां पर 20 marks का each question होता है और 100 marks का आपका पूरा assignment रहता है तो student इसके अलावा अगर आपको कोई और से subject पर assignment चीह होता है तो आप हमें comment करके बता सकते हैं ताकि next video हम जो है आपकी subject पर ला सकें तो thank you so much students video को end तक लिखने के लिए